नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं Focus Study With Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो बचे हुए समय में कैसे सफलता सुनिश्चित करें? देखिए, सफलता सुनिश्चित करने का मतलब ये है कि अब आपको करना क्या है और क्या नहीं करना है इस बचे हुए पंद्रह दिन में, क्योंकि पेपर अगर इक्कीस को है तो आपके पास आज चार तारीख है, तो बस बचा हुआ समय आपके पास पंद्रह दिन है। अब इस पंद्रह दिन में आप क्या चीज़ को पढ़ेंगे और पढ़ना किस सब्जेक्ट की मैं बात कर रहा हूँ, एक पेपर टू है और एक आपका पेपर थ्री है जो मेरिट डिसाइड करने वाला। पेपर टू में आपको पता है लैंग्वेज पेपर है, वो आपका खोट्टा हो सकता है, नागपुरी हो सकता है, हिंदी, इंग्लिश, कोई भी आपका लैंग्वेज पेपर है। तो भाई अब आपके पास समय नहीं है कि कोई चीज़ों को पढ़ेंगे। लैंग्वेज पेपर वो पेपर है जिसके बिना सिलेक्शन पॉसिबल नहीं है। लेकिन अगर आप पेपर टू में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड ले आते हैं, पेपर थ्री अगर नहीं कर पाए अच्छा तो भी सिलेक्शन नहीं। पेपर थ्री में भी आप वन फिफ्टी में वन फिफ्टी सही कर ले, पेपर टू नहीं कर पाए तो भी सिलेक्शन नहीं। मतलब ये दोनों का इंपॉर्टेंस उतना ही है जितना कि पेपर टू का है या फिर जितना पेपर थ्री का। मतलब लैंग्वेज पेपर में अब ये पंद्रह दिन में कोई सजेशन नहीं है आपके लिए कि कुछ चीज़ें पढ़नी है, केवल रिवीजन, केवल रिवीजन और प्रैक्टिस क्वेश्चन की, बस। तो ये बात है पेपर टू की। इससे ज़्यादा पेपर टू में आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और आप सभी स्टूडेंट्स की पेपर टू काफ़ी अच्छे हो चुकी है, चाहे खोटा हो, चाहे हिंदी हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे नागपुरी, जो भी है। मेन मुद्दा है पेपर थ्री की। पेपर थ्री में अगर बात किया जाए तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपको वन फिफ्टी है। अब इस वन फिफ्टी में आपको कौन कौन सा सब्जेक्ट है और ये सब्जेक्ट को पंद्रह दिन में तैयार करना है, ठीक है ना। एकदम जीरो में भी है तो आप चीज़ों को समझिएगा। पंद्रह दिन में अगर आप इन सारी चीज़ों को फॉलो करते हैं, मैं यकीन के साथ कहता हूं कि देखिए, अगर देखिए जीरो कहने का मतलब क्या है और एक व्यक्ति यहाँ पर है जीरो, ये व्यक्ति को हम इसलिए कह रहे हैं कि ऐसा नहीं कि ये कुछ जानता ही नहीं है, सिलेबस ही नहीं जानता है, क्या क्या हिस्ट्री में पढ़ना है ये सब नहीं जानता, वो यहाँ पे नहीं है। मतलब कई दिनों से उन्होंने तैयारी छोड़ दी है, जिस प्रकार का सिस्टमेटिक यहाँ पे झारखंड में देखा है। और कुछ स्टूडेंट लगे रहे हैं, जैसे कि टारगेट डे में कम से कम मेरे साथ पाँच सौ ऐसे स्टूडेंट्स हैं। और ये ऐसे ही मैं डाटा नहीं बोला हूँ, आप मेरे यूट्यूब पे जाएंगे तो टारगेट के जितने भी वीडियो मैंने दिए, हर टारगेट डे वन से लेकर के ट्वेंटी एट डेज हो गया या फिर ट्वेंटी टू डेज हो गया, उसमें आप जब व्यू देखेंगे तो मिनिमम आपको पाँच सौ स्टूडेंट्स रहेंगे ही रहेंगे। लेकिन इस पाँच सौ में भी क्या आपको ये पाँच सौ के पाँच सौ सीरियस थे, वो देख करके हो सकता है कि पूरा साइड टारगेट नहीं करते थे। और इनमें से कई ऐसे स्टूडेंट थे जो पूरा कोशिश किए लेकिन पीछे चल रहे हैं। लेकिन जो पीछे चल रहे हैं ना, ये स्टूडेंट्स ही रिजल्ट में चीज़ों को कन्वर्ट करने वाले हैं। तो समझिएगा भाई, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि इस पंद्रह दिन में अगर आप इस स्टेज में हैं जो मैं अभी आपको कहा कि आप कोशिश में लगे हुए हैं, कोशिश कर रहे हैं या थोड़ी बहुत जानकारी है, तो इस पंद्रह दिन में अगर आप थोड़ी बहुत जानकारी रखें तो आप अपना मार्क्स को बहुत अच्छा कर पाएंगे। और जो कोशिश कर रहे थे आप अपने सिलेक्शन तक पहुंच जाइएगा इस पंद्रह दिन तक, अगर इस तरह से फॉलो करते हैं तो, ठीक है।
समझ में आ गया ना? मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आप अगर यहाँ पे हैं तो आपका सिलेक्शन तो भाई थोड़ा मुश्किल है, लेकिन आप यहाँ पे जब आप कोशिश कर रहे थे टारगेट को, टारगेट पूरा नहीं हो पा रहा था लेकिन आपका कोशिश जारी था, इस पंद्रह दिन को ऐसे फॉलो करिए जो मैं बतला रहा हूँ, आपका सिलेक्शन श्योर है। बाकी देखिए भाई, श्योरिटी हंड्रेड परसेंट नाम का कोई चीज़ नहीं है, किसी के लाइफ का भी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है कि कल कोई होगा या नहीं होगा, ठीक है। पेपर थ्री की बात करते हैं अब हम लोग। तो पेपर थ्री में आपको पढ़ना क्या क्या सबसे पहले समझिए। आपको पता है मैथ्स पढ़ना है, रीजनिंग पढ़ना है, कंप्यूटर पढ़ना है, साइंस पढ़ना है, जीके और jharkhand gk। सबसे पहले देखिए क्वेश्चन का वेटेज अगर देखा जाए jharkhand gk में 40 क्वेश्चन। अब 40 क्वेश्चन में कितना आपका टारगेट होना चाहिए या एक अच्छा स्कोर माना जाएगा? अगर आप 28 से 30 क्वेश्चन सही कर रहे हैं 40 में तो बहुत अच्छे स्टूडेंट्स हैं आप सिलेक्शन के लिए। लेकिन ऐसा नहीं है, कुछ स्टूडेंट 32 भी सही करेंगे, कुछ स्टूडेंट 33 भी सही करेंगे, लेकिन कुछ करेंगे, मैक्सिमम मेजोरिटी में यही है। तो आपको यहाँ पर कम से कम रहना है सिलेक्शन के लिए। दूसरी बात, अब मैं ये डाटा क्यों दिया हूं, इसके पीछे का रीजन समझिए। देखिए कम से कम 6 या कम से कम, कम से कम ये तो मिनिमम मैंने बोला 6 क्वेश्चन, और मैक्सिमम 8 या 10 भी हो सकता है जो आपके झारखंड के करंट से क्वेश्चन रहेंगे। और इसमें स्कोर करना थोड़ा टिपिकल हो जाएगा। यहाँ कितना भी अच्छा करेंगे तो आप 4 से 5 क्वेश्चन, मतलब कि 4 से 5 क्वेश्चन ऐसा है जो आपसे नहीं बनेगा। तो 40 में 4 से 5 क्वेश्चन हटाते हैं तो हमारे पास बचता है 35 क्वेश्चन। अब 35 क्वेश्चन में भी भाई jharkhand gk के 3 से 4 क्वेश्चन ऐसे हैं जिसको जेएसएससी या फिर जेएसएससी आयोग को भी नहीं पता इसका सही उत्तर क्या होता है। तो यानी कि आप वहीं पे खड़े हो जा रहे हैं आके 30 में। इसलिए मैंने कहा 28 से 30 क्वेश्चन बहुत स्टैंडर्ड आपका अटेम्प्ट होगा। अटेम्प्ट मतलब सही करना है इतना। देखिए 27 भी करिएगा तो ऐसा नहीं कि वो अच्छा स्कोर नहीं है, ऐसा रिस्ट्रिक्ट नहीं हो जाना कि 28-30 ही करेंगे एग्जामिनेशन में तो अब पता नहीं क्वेश्चन का स्टैंडर्ड बहुत टफ पूछ लिया जाए, समझ गए ना, तो वहां शायद 25 क्वेश्चन ही आपके लिए बहुत अच्छा हो जाएगा। देखिए समझिए, अब अगर क्वेश्चन स्टैंडर्ड अच्छा होने का मतलब क्या, उटपटांग क्वेश्चन, jharkhand gk में स्टैंडर्ड अच्छा कुछ नहीं होगा, स्टैंडर्ड अच्छा ये होगा उटपटांग, जैसे कि रांची से कोई एक झील का नाम दे देगा, शायद वो झील का नाम भी नहीं सुने होंगे आप, उसकी दूरी बतलाइए या उसकी दूरी समुद्र से ऊंचाई कितनी। अब ये सब क्वेश्चन नहीं बनने वाला, समझ गए ना, इसीलिए मैं कह रहा हूं। और ये भाई झारखंड में हुआ है jharkhand gk के केस में। अब आइए बात कर लें कि jharkhand gk में जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है जो आपको कवर कर लेना है, ठीक है, चाहे रिवीजन कह ले या फिर पढ़ के जाने। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट आपका आर्ट एंड कल्चर का सेक्शन आ रहा है। आर्ट एंड कल्चर आपको समझ में आ रहा होगा पूरा का पूरा 32 जनजाति के बारे में, मेले के बारे में, त्यौहार के बारे में, वाद्य यंत्र के बारे में, यहाँ का जो भी फेस्टिवल, ये सब चीज आर्ट एंड कल्चर में यहाँ से ही कम से कम 8 से 12 सवाल आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ आपको 100% कम से कम 95% स्कोर करना है।
आठ तो नहीं, कम से कम बारह क्वेश्चन तो कम से कम बारह क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलेंगे आर्ट एंड कल्चर से। अगर आप साढ़े तीन घंटे का समय देते हैं, ये हमने वीडियो बनाया, देखिए बहुत सारे टीचर ने भी बनाया, मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि केवल मेरी बात, मेरी वीडियो देखिए, मतलब मेरे पास अवेलेबल है और एकदम to the point exam oriented कर दिया, मतलब इधर उधर कोई भी बातें नहीं ना इधर उधर की चीज़ हो, मतलब टू बी फैक्ट एकदम आर्ट एंड कल्चर की यहाँ पर रख दी गई है। तो आप इसको देख के भी कवर कर सकते हैं, आपके पास कंटेंट होगा, बुक होगा, कोर्सेस होंगे, जो भी चीज़ें आप वहां से कर सकते हैं। इसके बाद आपको झारखंड हिस्ट्री का आठ घंटे, देखिए झारखंड हिस्ट्री में एंशिएंट, मॉडर्न, मेडाइवल तीनों, और साथ के साथ झारखंड में जो विद्रोह है, जैसे हो विद्रोह हो गया, ढाल विद्रोह हो गया, ये सारे विद्रोह आपको कंप्लीट करने हैं। तो देखिए आठ घंटे में मैंने पूरा झारखंड हिस्ट्री पढ़ा दिया भाई, उससे बाहर एक सिंगल लाइन नहीं जाएगा। और विद्रोह का एक मास्टर वीडियो में मैं लाने वाला हूं, इसलिए कंटिन्यू हूं उसके काम पे भी, क्योंकि मैंने झारखंड जी के एकदम फ्रेश कंटेंट अभी स्टार्ट किया है जेपीएससी के लिए, और अभी जेएसएससी के जो भी वैकेंसी है, दरोगा हो गया या एलडीसी हो गया, ट्वेल्थ लेवल पे आपका अभी जो ये क्या बोलते हैं फॉरेन फील्ड वर्कर वाला जो वैकेंसी आया है, उत्पाद सिपाही है, वो सारे लोगों के लिए अभी jharkhand gk के कंटेंट पे काम चल रहा है। इसके बाद ज्योग्राफी में रिवर पढ़ के जाना है, झील, मिट्टी और कृषि यहाँ की। पॉलिटी में आपको सीएम, गवर्नर और झारखंड के विधानसभा में सीटों की संख्या, कौन सा पोर्टफोलियो है, मतलब कौन कौन से मंत्री है, ये सारा चीज आपको करके जाना है। इलेक्शन करके जाना है आपको। इकोनॉमिक्स में आपको मिनरल पूरा मैंने करवा दिया है, इंडस्ट्री पूरा आपको करके जाना। बजट में झारखंड का बजट करवाऊंगा और कंसेप्चुअल बजट में करवाऊंगा, ठीक है। और फॉरेस्ट सर्वे झारखंड का ये करके जाना। मिसलेनियस में स्पोर्ट्स हो गया, स्टेडियम हो गया, यहाँ का स्कीम हो गया, जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी जिसको विभूति का नाम देते हैं वो यहाँ से आपका बनेगा। ये आपका मेन चंक पार्ट है, बाकी करंट अफेयर। तो ये आप अपना रिवीजन करिए, या आपके पास अगर तैयारी अगर नहीं है तो आप इसको तैयार करिए। अब भाई देखिए रिवीजन मेरे पास क्या सोर्सेज है वो मैं बतला रहा हूँ। टेस्ट के थ्रू मैंने पूरा रिवीजन कराया। आप भैया बोल रहे होंगे कि क्या मजाक है भाई, देखिए मैंने लिखा है, मैंने क्या लिखा है कि ग्यारह टेस्ट, आपको केवल ग्यारह टेस्ट देने हैं। और टेस्ट देना ऐसा नहीं कि बैठ के इसको क्वेश्चन लगा रहे, कुछ नहीं। टेस्ट खोलिए, पहला टेस्ट आपने खोला उसको सबमिट, दूसरा टेस्ट खोला उसको सबमिट करिए, और सीधा फटाक से पहले jharkhand gk के सेक्शन में आइए। अब यहाँ मैंने क्या किया, मैं बस बता रहा बता रहा हूँ, एक क्वेश्चन लेकर के मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि आपको समझ में आना चाहिए कि क्योंकि देखिए इस पे काम मैंने किया, एक एक चीज को मैंने टाइप किया, इसलिए मैं बता रहा हूँ। क्वेश्चन ऐसे आपको मैं पूछा हूं कि झारखंड में अंग्रेजों का प्रवेश कौन से विद्रोह के थ्रू हुआ था, ठीक है। तो आंसर इसका क्या है, ढाल विद्रोह। चलिए चार ऑप्शन में आपने ढाल विद्रोह सही कर दिया। अब जब आप एक्सप्लेनेशन खोलेंगे तो ये ढाल विद्रोह से जितना क्वेश्चन बन सकता है, सबसे पहले ढाल विद्रोह के नेतृत्वकर्ता कौन है, तो जगन्नाथ ढाल है। इस विद्रोह का शुरुआत कब हुआ, सत्रह सौ सड़सठ से कब तक चला, सत्रह सौ सड़सठ कितने सालों तक, दस सालों तक चला था। मिदनापुर में अंग्रेजों के अधिकारी कौन थे, फर्गूसन साहब थे। अब इसके बाद फिर जो यहाँ पे ढाल विद्रोह की बात किया जाए, जो ढाल भूम की क्षेत्र की बात की जा रही है, तो वहां के राजा कौन थे, बैकुंठ ढाल थे।
बैकुंठ ढाल को जेल में कैद करके कहाँ रखा गया था, कहाँ के जेल में रखा गया था, मिदनापुर के जेल में रखा गया था। फिर इनके भतीजे का नाम कौन हो गया, जगन्नाथ ढाल हो गया। जगन्नाथ ढाल ने फिर क्या चीजें की, सारी चीजें भाई सब कुछ कितना कर एक्सेप्ट किया था जब ये राजा बना जगन्नाथ ढाल, साढ़े पांच हजार वार्षिक कर देना स्वीकार किया। फिर इसके बाद वहां पे भूमि जनजाति और वहां के लोगों ने उनको समर्थन किया। उसके बाद अंग्रेजों को फिर वहां से क्या किया, कर देना बंद किया। तो फिर उसके बाद क्या हुआ, एक संधि हुई, किसके साथ, कैप्टन रुक और मॉर्गन साहब के साथ, ठीक है। उसके बाद वहां पे कर पहले साल में दो हजार, तीसरे साल में तीन हजार और चौथे साल में चार हजार देना स्वीकार किया। और फाइनली चार साल के बाद चार हजार दो सौ सड़सठ कर। ये पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ पूरा ढाल विद्रोह खत्म। देखिए ये मैंने जस्ट एक एग्जाम्पल रखा है ताकि आप चीजों को समझ पाए कि, कि मैं जो कहा, मैंने कहा ना कोई भी बातें प्रैक्टिकली नहीं होगा, हर एक चीज प्रैक्टिकल है जो किया जा सकता है। तो ये मैंने कर दिया और ये टेस्ट कोई लेने की जरूरत नहीं है भाई। ये कैप्सूल सीरीज के स्टूडेंट जो सुपर फिफ्टी के स्टूडेंट है वो मैंने दे दिया आपको। तो फुल रिवीजन jharkhand gk यहीं से होगा, ठीक है। काम खत्म, काम खत्म jharkhand gk का। चालीस क्वेश्चन में टारगेट कितना, अट्ठाईस से तीस क्वेश्चन का टारगेट है, इससे ज्यादा का टारगेट नहीं रखना हमें। आप करिए, इससे अच्छा है, बहुत ज्यादा लाइए और भी अच्छी बात है। जीके की बात करेंगे, जीके में तीस सवाल आपको मिलने वाले हैं। अब ये तीस सवाल के लिए आप क्या पढ़ेंगे, कौन सी किताब पढ़ेंगे, कौन से टॉपिक पढ़ेंगे, केवल कैप्सूल पढ़ के जाना है। जीके का केवल कैप्सूल पढ़िए जिसमें थर्टी फाइव प्लस टॉपिक सारे इंपॉर्टेंट, चाहे हिस्ट्री हो, polity, geography, economic, static GK, current affair. भाई देखिए पहले मैं आपको दिखला देता हूं, देखिए कंटेंट जैसे आप यहाँ देखिए social religious reform, medieval history, Indian National Congress, space, static GK, polity, static GK, invention, capital, currency, forest report, art and culture, dance, song, monument, फिर लैंग्वेज, भाषा, उसके बाद गांधी युग हो गया, नेशनल मूवमेंट, कॉन्स्टिट्यूशनल, ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक ये पीडीएफ फॉर्मेट आपको दिख रहा है। तो आप इस प्रकार से चीजों को खत्म कर सकते हैं जितना मैं आपको बोल रहा हूं अभी। बाकी अब आपके मन में अगर लगता है कि यस आपके पास है ये सारी चीजें, ये खुद से कर सकते हो, करिए। अगर आपको लेना है तो आप हमारे साथ इस नंबर पे कांटेक्ट करके जुड़ सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा वीडियो देखिए मेरे कोई भी कोर्स का। सबसे बेस्ट है कि अब आपके पास यही है कि आप नोट्स को उठाइए और पढ़िए, लेकिन मेरे टारगेट को जो फॉलो कर रहे हैं भाई आराम से टारगेट को फॉलो करिए, वीडियो को देखते के साथ जो जो मैं वीडियो कह रहा था, क्योंकि और आपके लिए पूरा सिस्टमेटिक वे में शेड्यूल तैयार है कि आपका उस समय तक इक्कीस सितंबर से पहले पूरा कोर्स कंप्लीट है रिवीजन के साथ। आप देख पा रहे होंगे कंप्यूटर की हो चाहे साइंस की, वो सारा कुछ है। तो ये आप कर सकते हैं जीके के सेक्शन में, इससे बाहर नहीं। अब यहाँ पे इसमें जो हम लोगों का टारगेट है <clears throat> बीस से बाईस क्वेश्चन, बट ये डिपेंड करेगा क्वेश्चन का लेवल, क्वेश्चन का स्टैंडर्ड। अट्ठाईस जनवरी का जो स्टैंडर्ड है उसमें करना बहुत मुश्किल है, उटपटांग क्वेश्चन है ना भाई वो। अब फिर उसमें कंसेप्चुअलिटी है, अगर अब जो टारगेट डे वाले स्टूडेंट है वहां करेंगे क्योंकि उन्होंने वीडियो देखा, कंसेप्ट क्लैरिटी रखा है। लेकिन नोट्स में आप देखिए क्वेश्चन के स्टैंडर्ड बहुत ज्यादा अच्छा होगा, तो नोट्स से आप फैक्चुअल चीजों पर कमांड कर पा रहे होंगे, ना कि कंसेप्चुअली आप चीजों को समझ पा रहे होंगे। क्लियर है भाई?
अब आइए बात करते हैं साइंस के सेक्शन में। तो भाई साइंस के सेक्शन में कुछ नहीं करना है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में मेरा नोट्स आपको कंप्लीट, आप बोलेंगे आपका ही नोट्स क्यों, भाई मैं नहीं कर रहा हूँ, आपको मेरे नोट्स को लेकर के ही पढ़ना है, कहीं से भी पढ़ सकते हैं, चीज़ों को आप देख सकते हैं। बस कहने का मतलब यह है कि इसमें हम लोगों ने मेहनत किया है। ये देखिए अब आपको साइंस के बारे में भी मैं आपको दिखलाता हूँ ताकि चीज़ों को आप देख करके समझ पाए। जैसे कि देखिए wave, sound, work energy, motion, ये सारा कंटेंट। अब ये वीडियो आके आप देख सकते हैं न्यूट्रिएंट्स का, डिजीज का, यहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली बनेगा। सेल का मैटर्स हो गया, matters and matter, periodic table, acid base salt, यहाँ से क्वेश्चन बनना ही बनना। तो अब ये वीडियो आपके लिए पॉसिबल नहीं है ना देखना, इसीलिए मैंने कहा नोट्स। तो अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं कंप्यूटर। अब इसके लिए मैं कहूंगा कि आपको वीडियो देखना ही देखना है। इसके लिए मैंने 30 वीडियो दिया है और मैंने आपके लिए 10 दिन का समय मांगा और आपके पास 15 दिन है, तो भी अगर आप पर डे अगर 2 घंटा समय देंगे तो आप 10 दिन में पूरा कंप्यूटर खत्म कर लेंगे। 30 वीडियो मैंने दिए हैं और नोट्स अपलोडेड है, इसीलिए कह रहा हूं कि, और देखिए वीडियो क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि कंप्यूटर में हमें 20 में 20 करना है और कम से कम तो 19 करना है। अब देखिए भाई, पहले देखिए कंप्यूटर का कंटेंट, तब मैं आपको बातें करूंगा आगे। जैसे देखिए यहाँ पर जब आप देखेंगे कंप्यूटर का कंटेंट, देखिए सबसे पहले पहला दिन में आपको देखिए क्या करना है, कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर पहले दिन में खत्म कर लेना है। 2 वीडियो है, एक फाइल के साथ खत्म। मेमोरी यूनिट दूसरे दिन आपको खत्म कर लेना, फाइल के साथ अपलोड है। हिस्ट्री ऑफ जनरेशन और क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर, ये दोनों एक साथ एक दिन में खत्म होगा, यानी 3 दिन में आपका 4 चैप्टर खत्म है। टोटल हमें कितना खत्म करना है, 11 चैप्टर। चलिए बात करते हैं। अब इंटरनेट एक दिन में, यानी चौथे दिन में इंटरनेट खत्म, नेटवर्किंग पांचवें दिन में खत्म हो जाएगा। कंप्यूटर सिक्योरिटी, अब ये बहुत छोटा सा, फिर भी मैं एक दिन का समय ले रहा हूँ, छह दिन, छह दिन में आपको यहाँ तक चीजें खत्म है। अब आपके पास 4 दिन का समय बच रहा है, तो नेटवर्किंग में, उसके बाद सिक्योरिटी, ये दोनों को आप 7 से 8वें दिन तक चीजों को खत्म कर लेंगे। 9 से 10, ये 2 दिन में आपको समय लगेगा, यानी 10वें दिन तक आपको कंप्यूटर हार्डवेयर खत्म है। अब यहाँ पे ये 2 आपको और चीज बच रहा है जिसके लिए 2 दिन का समय और, यानी कि 12 दिन में आप पूरा कंप्यूटर का सिलेबस खत्म कर सकते हैं। और इसके साथ मेमोरी है, तो छोटा सा पार्ट है मेमोरी, समझ गया। और इसमें कुछ चीजें लिखनी नहीं है भाई। अब देखिए ऐसा इसीलिए ना कि 12 दिन में पहुंचे, क्योंकि देखिए मैंने एक एक वीडियो का समय जोड़ा 1 घंटा, लेकिन है नहीं, कुछ वीडियो आपको 20 से 25 मिनट का ही मिलेगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूं आप 10 दिन में चीजों को खत्म कर सकते हैं। और नोट्स अपलोडेड है तो आप प्रिंट निकालेंगे तो कुछ आपको लिखने की जरूरत नहीं है। और ये वीडियो इसीलिए क्योंकि आपको 20-90 क्वेश्चन सही करने हैं और कंसेप्ट अगर नहीं होगा क्लियर तो आप कंप्यूटर में नहीं कर पाएंगे। क्लियर है भाई चीजों, क्योंकि मैंने कंसेप्चुअली चीजों को समझाया। अब बात करते हैं मैथ्स और रीजनिंग के लिए, जहां 20 सवाल और जहां रीजनिंग में 20 सवाल है। इसके लिए पहले आपको करना कुछ नहीं है, रोड मैप की वीडियो देखनी है मैथ्स की और रीजनिंग की। अब ये क्या है रोड मैप की वीडियो, तो इसमें मैंने बताया है कि जेएसएससी का पैटर्न क्या है मैथ्स का और रीजनिंग में।
अब मैथ्स में हम लोगों के स्टूडेंट 20 में 20 करने वाले हैं, जो मेहनत की है हम लोगों के साथ। रीजनिंग में 19 से 20 करेंगे। अब इसको देख के डरना नहीं है भाई, अगर आपके अभी सवाल मात्र 3 से 4 ही सही हो रहे तो आप तो डर जाइएगा, तो डरना नहीं है। इस रोड मैप को देखिए, 3 से 4 जिनका सही हो रहा उनको 8 से 10 सवाल कैसे पहुंचाना है इसमें मैंने बताया है। अगर आपके 8 से 12 सवाल सही हो रहे तो आप कैसे 15 से 16 17 क्वेश्चन सही कर पाएंगे इस वीडियो में बताया गया, इसलिए मैंने कहा इसको देखिए। बाकी जो शुरू से जुड़े हुए तो वो 20 सवाल मैथ्स में करके आएंगे ना भाई, 19 तो करके ही आएंगे, रीजनिंग में 18-19 करके ही आएंगे। और जो मेरिट बनेगा आपका मैथ्स से, रीजनिंग से, कंप्यूटर से और साइंस से, ये 4 सब्जेक्ट है जो आपका मेरिट बनाएगा। पेपर 2 तो खैर बनाएगा ही। अब आप बात कर लीजिएगा jharkhand gk, तो मैंने कहा ना कि मोस्टली सीरियस जो कैंडिडेट है उनका jharkhand gk में 28-30 आ रहा है, समझ गए। अब ये पार्ट आप इतने दिन में 15 दिन में कैसे कर, अब सोचिएगा कि हाँ मैथ्स और रीजनिंग, तो मैथ्स और रीजनिंग के रोड मैप का जब वीडियो देखिएगा ना तो मैंने पूरा मैथ्स का चैप्टर को डिस्कशन नहीं किया कि पूरा मैथ्स खत्म कर लेना, नहीं, इसलिए मैंने कहा कि ये 15 दिन में प्रैक्टिकली चीजें मैंने बतलाई है कि आपको करना है जेएसएससी के पैटर्न के अकॉर्डिंग। क्लियर हो गया भाई। कंप्यूटर मैंने 10 दिन का समय मांगा है। साइंस में आराम से 15 दिन अगर आप पढ़ लेते हैं कंटेंट को, उससे बाहर आपको एक सिंगल लाइन पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये कैप्सूल के बारे में मैंने बताया, jharkhand gk के बारे में मैंने ये बतला दिया। तो अब ये सब चीजें हैं। और दूसरा जो देखिए, कुछ स्टूडेंट्स जो कॉल कर रहे थे डीमोटिवेट है, उनके मार्क्स 280 290 आ रहे हैं हमारे टेस्ट में। तो मैंने कहा ना भाई कि 20 से 25 मार्क्स आपके इंक्रीज होंगे जेएसएससी के एग्जामिनेशन में, क्योंकि हमारा क्वेश्चन का स्टैंडर्ड अच्छा रहा है भाई, मैथ्स में हो चाहे जीके में हो चाहे साइंस में हो चाहे कंप्यूटर के सेक्शन में, इसीलिए। बाकी jharkhand gk में कितना भी हार्ड करना चाहा मैंने, हुआ नहीं भाई, क्योंकि उसमें ऐसा कुछ है नहीं इतना तोड़ फोड़ की मैं उसमें ज़्यादा कंसेप्चुअली चीज़ों को लगाऊं। हाँ, लेकिन उसमें मैंने सोचा कि रिवीजन कैसे कराया जाए, इसलिए तो आप ये सारी चीज़ों को फॉलो करिए। और रही बात जीके का कौन कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, मैंने उसके ऊपर ही बना रखा है, वीडियो को लंबा करने से फायदा नहीं है, ऑलरेडी मैंने पहले भी बता चुका है, तो वो सारे टॉपिक आप खुद से भी कर सकते हैं। साइंस का मैंने दिखा दिया, कंप्यूटर मैंने दिखा दिया, मैथ्स रीजनिंग का ये वीडियो फ्री है, उसको भी देख करके आप अपने को खुद से तैयार कर सकते हैं। ऐसा जरूरी नहीं है कि आप हमारे साथ जुड़े ही या फिर इस नंबर पे आप हमें कॉन्टेक्ट करके नोट्स परचेस करें ही, लेकिन हाँ अगर आपको लगता है कि नहीं भाई कुछ इन्वेस्टमेंट कुछ अलग हमें दे सकता है, JSSC CGL की एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं। हाँ रही बात फी, अगर फी भी मैं अभी आपको क्लियर कर दे रहा हूँ, 500 फी है कंप्लीट नोट्स। इसमें आपको जीके और कंप्लीट साइंस और कंप्लीट आपको कंप्यूटर तीनों का नोट्स मिल जाएगा 500 में। हाँ अब केवल जीके का कैप्सूल केवल लीजिएगा तो 250 पड़ेगा, केवल कंप्यूटर के लीजिएगा तो इसमें 299 पड़ जाएगा, और साइंस का केवल लीजिएगा तो देखिए भाई साइंस में क्वालिटी कंटेंट है 300 फी, इसलिए सबसे बेस्ट है तीनों अगर लेना चाहते हैं तो 500 फी आपको पेमेंट करना पड़ेगा। जो लेना चाहते हैं आप इस नंबर पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं भाई, कोई मैंडेटरी नहीं है।
ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी इस पे कंटेंट में हमने काम किया है, चीज़ों को आपको दिखलाया भी है चीज़ें भाई अच्छी तरह से। बाकी आप इस तरह से भी अपने आप को ये सारे सेक्शन पे देखिए, मैंने जीके के सेक्शन, jharkhand gk के सेक्शन में, साइंस के सेक्शन में, मैथ्स रीजनिंग का रोड मैप वीडियो, और केवल आपको मैंने जीके का ये 35 प्लस टॉपिक नहीं दिखाया। तो भाई देखिए, ये मैं बहुत बार आपको अपने यूट्यूब चैनल पे बताई है, सारे 35 टॉपिक देखिए, ये जो आपको दिख रहा है यही सब चीज़ें आपको पढ़नी है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और 15 दिन एकदम सिस्टमेटिक वे में होके पढ़िए, परेशान नहीं होना, अकबकाना नहीं। अगर अकबका गए तो फिर चीज़ें खराब हो जाएगी भाई, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब।